हेलो चिल्ड्रन, कुसुम मैम की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा पहली की गणित की पुस्तक hanste khelte का chapter 3 gend aur dibba में आने वाले सवालों को हल करना सीखेंगे। सवाल सीखने से पहले एक और बात बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और अगर आप अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल online study hub को सब्सक्राइब भी करें और साथ में दिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो देखिए बच्चों, शुरुआत करते हैं हम गेंद और डिब्बा। लगाओ घेरा। यहाँ पर देखो, अब खेल वाली चीजों पर चौकोन घेरा और घर के सामान वाली चीजों पर गोल घेरा। ये घेरा जो है बच्चों हमें लगाना है। जैसे देखो, जो खेलने की चीजें हैं उस पर इस तरह का चौकोर घेरा लगाना है, ठीक है। और जो घर का सामान है, जो हम घर में यूज करते हैं उन चीजों को, उनके ऊपर हमें इस तरह से गोल घेरा लगाना है। तो देखिए यहाँ पर कुछ सामान दे रखा है और कुछ खेल का सामान भी है और कुछ घर का सामान है, है ना। तो हम सबसे पहले खेल वाली चीजें देखते हैं। ये खेल वाली देखो कहाँ है, कहाँ है, ये है, है ना, काइट। तो ये खेल वाली है। इस पर हम क्या करेंगे, इस पर हमें चौकोर घेरा जो है वो लगाना है। जो खेल वाला सामान है उन पर चौकोर घेरा, ये देखिए। अब और बताओ कौन सा है। हम्म, ये, ये है, है ना, इससे भी खेलते हैं, ये खेल का सामान है। और एक ये है ना, ये क्या है बताओ, ये डोल है, गुड़िया है ना, और लड़कियां इससे खेलती हैं। और ये बॉल है, बॉल भी खेल का सामान है, तो हम इसको भी इस तरह से चौकोर घेरा लगा देंगे। और बताओ, ये रही एक है बोट, है ना, क्या काम आती है ये बताओ बच्चे, क्या करते हैं इसको पानी में, हम्म, बोट को चलाते हैं, है ना। और एक ये बैट भी है साथ में। और बताओ, और खेल का सामान है कुछ नजर आया नहीं? और तो इनमें से कोई भी खेल का सामान नहीं है। यहाँ पर देखो, ये ऑलरेडी इसने लगा रखा है बैलून पर। अब इसने कहा है कि घर के सामान जो है उन पर हमें गोल घेरा लगाना है। तो गोल घेरा यहाँ देखो, ये झाड़ू घर के सामान में ही यूज की जाती है, है ना। और ये किचन में दिखाई देता है, है ना, कप। और एक ये है, तो इन पर हमें इस तरह से सर्कल कर देना है। और बताओ और क्या है। हम्म, ये ग्लास, और बताओ, ये बेलन क्या करते हैं इससे बच्चों बताओ? हाँ, रोटियां बनाते हैं, रोटियां बेलते हैं, है ना। और ये बास्केट, इसमें भी सब्जियां, फ्रूट्स वगैरह रख देते हैं। और ये है फैन। और बताओ, ये मटका है ना, क्या करते हैं इसका बताओ? हम्म, ठंडा ठंडा पानी, इसका पानी जो है वो सब पीते हैं।
अब मुझे ये बताओ बच्चों, जो खेल वाली चीजें हैं वो कितनी है, टोटल कितनी है, काउंट करके बताओ। हम्म, देखो यहाँ पर एक ये है, one two three four five six और सेवन, है ना। तो खेलने की जो चीजें हैं वो है सेवन टाइप की। और घर में जो सामान यूज किया जाता है उनको काउंट करो अब, वो कितनी चीजें हैं बताओ। हम्म, one two three four five six seven eight nine, कितनी हुई? नाइन। अब देखो जो खेल की चीजें हैं वो थी सेवन यानी कि सात, और जो घर में सामान यूज किया जाता है वो है नाइन यानी कि नौ तरह की चीजें, है ना। तो मुझे ये बताओ कि खेल का सामान ज्यादा है या घर में जो यूज किया जाने वाला सामान है वो ज्यादा है? कौन सा सामान ज्यादा है बताओ? हम्म, घर का सामान है ना। ओके, वेरी गुड। अब आगे देखिए बच्चों, आगे है क्या है एक जैसा। रेखा खींचते हुए साथी से मिलाओ। अब यहाँ पर देखो कुछ चीजें दे रखी है, है ना। और यहाँ क्या लिख रखा है कि मेरे जैसे दिखने वाले दोस्तों को यहाँ मिलाओ। ये देखो, इसके जैसा जो दोस्त है ना उसको यहाँ पर इस वाले डिब्बे में जो है वो हमें यहाँ पर रखना है, ऐसे मिलाना है उनको, ठीक है। और यहाँ पर देखो ये कहता है कि मेरे जैसे दिखने वाले दोस्तों को यहाँ मिलाओ। देखो गोल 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 जो चीजें हैं वो इन्हें यहाँ पर हमें इसमें रखना है, इससे मिलाना है। ओके, तो अब देखिए एक बार, जो चौकोन चीज है उसको तो हमें इस डिब्बे के अंदर यहाँ पर मिलाना है, और जो गोल चीजें हैं उसको हम में इस डिब्बे में यहाँ पर मिलाना है और यहाँ रखना है उनको। तो देखिए आप सबसे पहले कहाँ से शुरुआत करें, एप्पल से करते हैं, ठीक है। एप्पल कैसा है ये? हम्म, गोल गोल है ना। तो हम इस गोल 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 को ऐसे लेकर आएंगे और ये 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 यहाँ पर रख देंगे, ठीक है ना। अब है जैसे कि है ये बैलून, ये भी गोल गोल है, है ना, और इसको भी हम ऐसे रख देंगे। और ये है बॉल, बॉल को भी ऐसे इसके अंदर।
ओके, अब बताओ। और और एक ये देखो चौकोन डब्बा है ना, इसको हम क्या करेंगे? हम इस डब्बे में रख देंगे। इसको भी ऐसे ही ऐसे रखेंगे और ये डब्बा है, ये भी इसके अंदर ही जाएगा, है ना। अब ये देखो गोल गोल टमाटो है ना, टमाटो को कहाँ रखेंगे? टमाटो को इसमें यहाँ पर रखेंगे। और बताओ, और कुछ रहता है? हम्म, हो गए सभी? हाँ, ये सब हो चुके हैं। अब आगे देखो, आगे है कि रेखा खींचते हुए एक जैसी दिखने वाली वस्तुओं का मिलान करो। तो यहाँ पर देखो बच्चों, एक जैसी जो चीजें दिखती है, जैसे देखो ये डिब्बा था ना, इसके जैसा ये है, तो ये मिलान कर रखा है, है ना। अब जैसे कि ये टमाटर गोल गोल होता है ना, इस टमाटर को हम बॉल से गोल गोल दिखने वाली चीज से मिला देंगे। अब ये डिब्बा मुझे इस डिब्बे के जैसा नजर आ रहा है, है ना, ये चौक का डब्बा है, है ना। और इसी तरह से है तो हम इसको यहाँ से ऐसे मिला देंगे, है ना। और ये जो बैलून है ये मुझे नजर आया एप्पल के जैसा, है ना। तो इस तरह से हम इसको ऐसे मिला देंगे। अब यहाँ पर देखो बच्चों, छांटना। रेखा खींचते हुए एक जैसी दिखने वाली वस्तुओं का मिलान करो। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर कुछ चीजें दे रखी है, है ना। और यहाँ पर देखो ये जो चीजें दे रखी है इसके ऊपर भी कुछ ड्रॉ कर रखा है, है ना। और हमें क्या करना है, जो ये ड्रॉ कर रखा है उन चीजों से जो ये चीजें हैं वो हमें मिलान करना है कि वो किस तरह की चीजें नजर आ रही हैं। जैसे कि बॉल है, ये गोल है, है ना, तो इसको यहाँ इससे मिलान कर दिया है। अब जैसे कि है ये बैलून, और ये बैलून भी गोल है, है ना, तो इसको इससे मिला दिया। अब जैसे ये वाला है, इसको ऐसे मिला दिया, ये इसके जैसा दिखता है, है ना। अब ये डिब्बा जो है वो बिल्कुल इसके जैसा ही दिखता है। अब जैसे कि ये है कीप, है ना, और इसको ऐसे इससे मिला देंगे हम। एक ये वाली कीप है जैसे, इसको भी हम इससे मिला देंगे। अब ये डिब्बा जो है, ये डिब्बा कैसा है, ये इस तरह से, तो हम इससे मिला देंगे। अब ये कीप है, ये ये इस ऐसी नजर आ रही है हमें। अब ये जो ईंट है, ईंट कैसी नजर आ रही है बताओ? हम्म, ये जो ईंट है ना बच्चों, ये यहाँ पर देखो इस डब्बे के जैसी नजर आ रही है, है ना। और ये वाला भी इस डब्बे के से मिला देंगे। और ये वाला है जो, ये भी ऐसा है नजर आ रहा है। और ये कैप देखो, ये जो कैप है ये शंकु के आकार की और इसी तरह की, तो हम इससे मिला देंगे। ये कैंडल है, देखो कैंडल कैसी नजर आ रही है हमें। हम्म, ये एक डिब्बे के आकार की लग रही है ना, इस डिब्बे से मिला देंगे। अब ये यहाँ पर देखो, फ्रूट दे रखा है है ना? एप्पल है ना ये? तो इस एप्पल को हम, ये गोल गोल नजर आ रहा है इसलिए हम इसको ऐसे मिला देंगे। और अब ये है एक, है ना? और ये कैसा नजर आ रहा है? ये थोड़ा लंबा सा है और ये इस डब्बे से ही मिलता जुलता नजर आ रहा है। इसी तरह से ये भी इस डब्बे के जैसा नजर आ रहा है, इसको हम ऐसे मिलाएंगे। और, और एक बैलून है बच्चों, बैलून जो है वो गोल गोल बैलून है, है ना? और इसको हम इस गोल चीज से मिला देंगे। अब ध्यान से देखो और कुछ रह तो नहीं गया, सभी चीजें मिल गई ना? वेरी गुड। अब आगे कहता है ये रेखा खींचते हुए एक जैसी दिखने वाली वस्तुओं के जोड़े बनाओ। तो यहाँ पर देखो एक जैसी जो चीजें हमें दिखती है उसके हमें जोड़े बनाने। देखो इसका ये जोड़ा बन गया, इसने बना रखा है, है ना? और बताओ, हम्म, इससे और ये इसका जोड़ा बन जाएगा। और, और भी जोड़ा बनाकर दिखाओ, शाबाश। हम्म, ये बैलून है और इस बैलून से ये बैलून का जोड़ा बन गया। और ये बॉल है जो गोल है, इससे हम इसको मिला देंगे, ये भी जोड़ा बन गया। अब जैसे कि ये है ब्रिक्स यानी कि ईंट, और ये हमें कुछ इस तरह की नजर आएगी, इससे हम मिला देंगे। अब बात आई आगे, अब यहाँ पर देखिए इसको हम ऐसे मिला देंगे और ये जो है इससे हम मिलाएंगे इसको, ठीक है। अब ये हमने मिला। तो बच्चों आज इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आगे के जो पेजेस हैं उन पर दिए जो सवाल हैं उनको समझाऊंगी। तो बच्चों फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।